Yes people, good morning, good afternoon, good evening to all of you. कैसे सब लोग? होप सो आप सब लोग बहुत बढ़िया रहेंगे। मैं बता दूं मैं भी बहुत अच्छा हूं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं RTP, that is for CA FINAL MAY-24 exam के लिए। और आरटीपी में बेसिकली जो भाई साहब क्वेश्चन are डाले हैं ना आईसीएआई ने, रियली हैट्स ऑफ। अपन आईसीएआई को बहुत बार क्रिटिसाइज करते हैं, लेकिन मैं डायरेक्ट टैक्स की अगर मैं बात करूँ तो मैं आईसीएआई को रियली प्रेज करूंगा कि जिस हिसाब के, जिस लेवल के जो अमेंडमेंट्स को कवर करते हुए उन्होंने क्वेश्चन बनाए हैं, जिससे कि आपकी प्रिपरेशन है वो एकदम टॉप नोच हो सके, टॉप लेवल की हो सके। तो इसके लिए मैं आईसीएआई को अप्रिशिएट करूंगा आरटीपी के लिए। सीए इंटरमीडिएट की आरटीपी और CA FINAL की आरटीपी दोनों ही क्लास बनाई है, वर्ल्ड क्लास बोल सकते हो आप। और सीए इंटरमीडिएट की जो आरटीपी है ना, उसमें जो एमसीक्यू है, केस सिनेरियो है, मैं बताऊं CA FINAL वालों को भी देखना चाहिए। मैंने वीडियो डाल रखा है on the YouTube CA intermediate का, एक घंटे का वीडियो है। अगर आप कभी भी फ्री रहे तो थोड़ा थोड़ा मतलब फास्ट स्पीड करके और आप उसको थर्टी मिनट्स में वाइंड अप कर सकते हैं। इंटरमीडिएट का आरटीपी का जो एमसीक्यू का है ना डिस्कशन, वो देख के जाना, because there are lots of amendment covered in that. Okay, चलिए यहाँ पे भी अमेंडमेंट्स ही अमेंडमेंट्स है जो कवर है। तो मैं आपको इस आरटीपी के सेशन में मोस्ट ऑफ तो सब एमसीक्यूज है वो मैं करा दूंगा यहाँ पे, क्योंकि क्या होता है ना एमसीक्यूज में फिर आपको आरएनडी करने में टाइम लगता है एंड ऑल, और एग्जाम बहुत नियर है, you don't have much time. So फटाफट मैं ही सोचा एमसीक्यूज आपके साथ एनालाइज करा देता हूँ, बाकी डिस्क्रिप्टिव तो आप भी देख सकते हैं सॉल्यूशन से वगैरह। चलिए तो स्टार्ट करते हैं आपका केस सिनेरियो नंबर वन। और ये जो केस सिनेरियो नंबर वन है, ये केस सिनेरियो आपके टीसीएस टॉपिक से है। और मैं आपको वापस बोल रहा हूं, टीडीएस एंड टीसीएस ऐसा टॉपिक है ना जिसको आप स्किप करके नहीं जा सकते। एक काम करो, आप लोग अपने सिलेबस को आप थ्री पार्ट्स में डिवाइड कर दो। थ्री पार्ट्स में कैसे डिवाइड करो? If you really want to score the good marks in the examination, just divide your syllabus in the three part. Three part में एक पार्ट जो होता है that is the computation वाला पार्ट। आप कंप्यूटेशन वाला जो पार्ट है, वो कंप्यूटेशन वाला पार्ट है वो सबसे ज्यादा स्ट्रांग होना चाहिए, because this part will cover approx forty marks in your examination. तो आपको चालीस मार्क के करीब है वो कंप्यूटेशन वाले पार्ट से आएगा। कंप्यूटेशन वाले पार्ट में क्या-क्या, कौन-कौन से टॉपिक आते हैं? तो जैसे आपका पीजीबीपी है, दूसरा आपका कैपिटल गेन है, तीसरा आपका इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज है। चौथे पे आप एक काम करो, चौथे पे आप सीधा ले लीजिए मैट, मैट कर लीजिए, एएमटी कर लीजिए, एसईजेड कर लीजिए करके, ठीक है। उसके बाद पांचवें पार्ट में आप एक काम करिए कि जो आपका बिजनेस ट्रस्ट है, इन्वेस्टमेंट फंड है एंड सिक्योरिटाइजेशन ट्रस्ट है, तो business trust, investment fund, securitisation trust, तो क्या क्या हो गया? पीजीबीपी हो गया, कैपिटल गेन हो गया, आईएफओएस हो गया, मैट हो गया, एएमटी हो गया, एसईजेड हो गया, business trust, uh, investment fund and securitisation trust हो गया। उसके बाद जो तुम्हारा टैक्सेशन ऑफ फर्म है वो उसको छोटा सा टॉपिक है वो कर लीजिए। फर्म के साथ में आप एओपी बीओआई कर लीजिए, तो फर्म एओपी बीओआई एंड उसके बाद में एक बात बताऊं, टैक्सेशन ऑफ ट्रस्ट कर लीजिए।
Taxation of charitable and religious trust and उसके साथ में आप एग्जिट टैक्स कर लीजिए। मैं बताऊं ये वाला पार्ट ऐसा रहेगा जो आपका आराम से you will get your, आराम से you will get your 40 marks from this. आपको 40 मार्क्स यहां से मिलने ही वाला है, कहीं नहीं जाने वाला। अगर आपका ये पार्ट स्ट्रांग है ना, आपको 40 मार्क्स आराम से मिल जाएगा, ठीक है। दूसरा आप एक काम करिए, दूसरा जब आप प्रोसीजरल पार्ट में जाते हैं तो प्रोसीजरल पार्ट में दूसरा वाला जो है उस सेगमेंट में आप टीडीएस टीसीएस, और मैं बताऊं ये टॉपिक को बिल्कुल मत छोड़ना, रिवीजन लेक्चर को पूरा ढंग से देखना, जितने भी क्वेश्चन आज मैं इसमें कराता हूं वो भी आपको ढंग से करना है। टीडीएस टीसीएस, because मेरे को ये लगता है this TDS TCS topic itself will cover approx 12 marks in the examination. आप देख लेना 12 मार्क्स आने वाले हैं। तो टीडीएस टीसीएस है वो ही आपका 12 मार्क्स के करीब कवर कर जाएगा। तो टीडीएस टीसीएस को ले लीजिए। टीडीएस टीसीएस के बाद दूसरा जो है वो आप ब्लैक मनी, और मैं बताऊं ब्लैक मनी से रिलेटेड आपको जो क्वेश्चंस मैंने कराए हैं उतना आप कर लो बस। ब्लैक मनी जो है, ब्लैक मनी का 5 मार्क का क्वेश्चन आएगा ही आएगा, that is आप देख लेना आएगा ही, पांच से सिक्स, पांच से छह मार्क का question, 5 to 6 mark will be covered from the black money. तो आप ये कर लीजिए ब्लैक मनी। ब्लैक मनी के बाद में अब आप तीसरे नंबर पे आप असेसमेंट प्रोसीजर को टाइम देंगे और अपील्स को टाइम देंगे। तो आपका असेसमेंट प्रोसीजर अपील में कैसा है, देखो 7 टू 8 मार्क्स कवर करेगा वहां से भी, बट 7 टू 8 मार्क्स के लिए आपको एफर्ट्स ज्यादा लगाने पड़ते हैं, तो आप उसको थोड़ा कम प्रायोरिटी पे भी ले सकते हैं। बट मैं बताऊं this two topic TDS TCS and black money that is on the top most priority. उसके बाद में यहीं पे आप जो टैक्स ऑडिट वाला टॉपिक है, वो टैक्स ऑडिट वाले टॉपिक में जो क्वेश्चंस दे रखे हैं वो कर लो, क्योंकि मेरे को लगता है रिपीट होगा क्वेश्चन, जो कंपाइलर में क्वेश्चंस दे रखा है that may be repeated in your exam, so आप वो रिपीट हो सकता है तो आप वो क्वेश्चन कर लो। और उसके बाद गाइस अगर मैं इंटरनेशनल टैक्सेशन की बात करूं तो इंटरनेशनल टैक्सेशन वाला पार्ट है जो आपका 30 मार्क का है, उसमें आपको क्या करने का, ट्रांसफर प्राइसिंग बहुत अच्छे से करने का। उसके बाद में डी टी डबल ए वाला टॉपिक है वो आपको बहुत अच्छे से करने का। उसके बाद आपका जो बार है that is board for advance ruling बहुत अच्छे से करने का। और चौथे नंबर पे आपको कर देने का इक्वलाइजेशन लेवी, और पांचवें नंबर पे एनआर टैक्सेशन। अब एक बात समझना, एनआर टैक्सेशन में बहुत सारे ऐसे कॉन्सेप्ट है अगर आप स्किप भी करके जाओगे तो चल सकता है करके, जो एग्जेम्पशन वाले पार्ट है। बट एनआर टैक्सेशन में जैसे पोएम वाला कॉन्सेप्ट है वो अच्छे से करने का। उसके बाद में royalty fees for technical service वाला पार्ट है वो अच्छे से करके जाने का। 115A में जो अमेंडमेंट आया है 10% की जगह 20% हुआ है, that you have to do in the best manner. और जो स्पेशल टैक्स रेट है 115 एडी करके, ठीक है, 115 AC, 115 AB, 115 A, वो वाला पार्ट है वो आपको अच्छे से करके जाना है। अगर आप इतना करके जाते हैं एनआर टैक्सेशन में तो मैं बताऊं, देखो आपको सिंपल सी बात बताऊं ना, तो यहां से आपको 30 मार्क्स जो है, इस 30 मार्क्स में से आपको 22 से लेके 25 मार्क्स यहां से इन 5 टॉपिक से मिल जाएगा।
22 से 25 मार्क्स यहां से मिल जाएगा। टीडीएस टीसीएस से मैं बोल रहा हूं 12 मार्क्स मिलेगा। तो ये जो तुम्हारा है ये वाला TDS TCS black money assessment process and tax audit, इससे टोटल मिला के आपको 22 से 25 मार्क्स मिल जाएगा। तो आप समझिए 22 मार्क्स यहाँ पे मिल रहा है, 22 मार्क्स यहाँ पे मिल रहा है और 40 मार्क्स यहाँ पे मिल रहा है, तो 80 से 90 मार्क्स के कवरेज यहाँ से हो जाती है। बाकी हो सकता है बाकी वाले जो टॉपिक है जैसे पेनल्टी है, मिसलेनियस टॉपिक है, बहुत सारे इंटरनेशनल टैक्सेशन में 3 टॉपिक और एक्स्ट्रा है, छोटे छोटे 5-6 मार्क्स वहां से आएगा। देखो एग्जाम में पेपर आता है वो 120 मार्क्स का आता है, तो जब 120 मार्क्स का आता है तो ऐसे बाकी। बट मैं आपको बताऊं ना, अगर if you really want to score the exemption ना, तो आप ये वाले पार्ट को बहुत बढ़िया से कर लो, मतलब गजब लेवल का ये जो पार्ट है ना, इसको आप बहुत बढ़िया से कर लो। इसमें टीडीएस टीसीएस ब्लैक मनी इसको बहुत बढ़िया से कर लो, और इंटरनेशनल टैक्सेशन में ये वाला पार्ट बहुत बढ़िया से कर लो, आपका काम बन जाएगा। आपका काम है वो आपका काम बन जाएगा अगर आप इतना अच्छे से करके जाते हो तो। चलिए अब अपन आगे चालू करते हैं आज का हमारा आरटीपी का सेशन। आरटीपी में सबसे पहला केस सिनेरियो टीसीएस से रिलेटेड है। मैं फटाफट उस कॉन्सेप्ट को एक बार रिवाइज कराऊंगा, उसके बाद मैं आपको सीधा यहां पे लेके जाऊंगा, ठीक है। चलिए अब एक बात समझना, इसमें आपको टीसीएस की एक सेक्शन है जिस सेक्शन का नाम है 206C सब सेक्शन 1G, जिसको मैंने पढ़ाते टाइम बोला था ग्लोबल, ग्लोबल जिसको आप बोल सकते हो कि अगर कोई इंडिविजुअल एचयूएफ है वो एलआरएस में इंडिया के बाहर पैसा भेज सकता है लिबरलाइज रेमिटेंस स्कीम में, और लिबरलाइज रेमिटेंस स्कीम में इंडिया के बाहर पैसा भेजते हैं तो उसमें टीसीएस है वो कलेक्ट करता है जिस ऑथोराइज डीलर के थ्रू आप भेज रहे हो। ऑथोराइज डीलर मतलब बैंक, जैसे कोटक बैंक है, आईसीआईसीआई बैंक है, इनके थ्रू आप इंडिया के बाहर पैसा भेज सकते हैं। तो आप इनके थ्रू जब इंडिया के बाहर पैसा भेज रहे हैं तो वो आपका टीसीएस कलेक्ट करते हैं। अब आप बोलोगे टीसीएस का रेट क्या रहता है, तो मैं आपको बताऊं यहां टीसीएस का रेट क्या रहता है। सेक्शन 206C 1G बोलता है कि अगर आप इंडिया के बाहर पैसा मेडिकल पर्पस के लिए या एजुकेशन पर्पस के लिए भेज रहे हैं तो उसमें आपका टीसीएस का रेट 5% रहेगा। साल में कभी भी भेजो, means from April to March आप कभी भी भेजिए, आपका टीसीएस का रेट 5% रहेगा, बट ये 5% टीसीएस लगेगा in the excess of the 7 lakh. Means जो भी आपका 7 लाख के ऊपर वाला रहेगा, मींस 7 लाख से ऊपर वाला रहेगा, वो 7 लाख के ऊपर वाले पे आपको 5% की रेट से यहाँ पे टीसीएस का देना पड़ेगा। मींस जो ऑथोराइज्ड डीलर है वो कलेक्ट करेगा TCS at the rate 5% in excess of the 7 lakh. Example के लिए मान लो इंडिया के बाहर मैंने एजुकेशन पर्पस के लिए या मेडिकल पर्पस के लिए 10 लाख रुपीस भेजा। So out of 10 lakh up to 7 lakh there is no TCS, in excess of 7 lakh that is the 3 lakh. So 3 lakh पे आपका टीसीएस आ जाएगा एट the rate 5% की रेट से। अब एक बात समझना, इसमें एजुकेशनल पर्पस में क्या क्या आएगा, मेडिकल पर्पस में क्या होगा। तो देखो एजुकेशन पर्पस में अगर कोई पर्सन इंडिया के बाहर एजुकेशन के लिए गया है तो उसका ट्रेवलिंग का खर्चा, जो फ्लाइट का खर्चा है, वो भी एजुकेशन पर्पस ही माना जाएगा। उसके साथ साथ में वहां पे जो कॉलेज का फीस है, ट्यूशन का फीस है, वो भी एजुकेशन पर्पस के लिए खर्चा माना जाएगा। एज वेल एज जब पढ़ाई करते टाइम उसका day to day hostel वॉस्टल का जो खर्चा होता होगा, जो डे टू डे एक्सपेंसेस होता होगा for the purpose of education, that will also be treated as a educational purpose.
मेडिकल पर्पस में क्या आएगा कि मेडिकल पर्पस में अगर मान लो कोई भी पेशेंट है और उसका अटेंडेंट है, उसका जो दोनों का फ्लाइट का टिकट रहेगा, that expenditure is for medical purpose. उसके साथ में वहाँ ट्रीटमेंट का खर्चा एज वेल एज वहाँ रहने का खर्चा, वहाँ पे डे टू डे ऑपरेशन का खर्चा, भाई मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए गए वहाँ पे मान लो फॉर एन एग्जांपल 50 डेज रहना पड़ गया तो वो रहने का खर्चा वगैरह है, वो सब expenditure for the medical treatment ही माना जाएगा, मेडिकल पर्पज माना जाएगा। आपका टीसीएस का रेट 5% रहेगा। लेकिन इसमें एक चीज समझना, अगर एजुकेशनल पर्पस के लिए इंडिया के बाहर पैसा भेजते हैं और वो पैसा एजुकेशनल पर्पस के लिए भेज रहे हैं और एजुकेशनल लोन लेके भेज रहे हैं, मीन्स आपने क्या किया, कहीं से एजुकेशनल लोन लिया और एजुकेशनल लोन लेके और वही पैसा अगर आप इंडिया के बाहर भेज रहे हैं ना, तो उसमें गाइस ध्यान रखना टीसीएस का रेट है वो 5% की जगह 0.5% हो जाएगा। मीन्स 0.5% हो जाएगा, 5% की रेट की जगह 0.5% होगा अगर आपने एजुकेशनल लोन लेके और वही वाला पैसा है वो इंडिया के बाहर आपने भेजा है तो करके, ठीक है। चलिए अब एक और चीज समझना, ये तो बात हो गई मेडिकल एंड एजुकेशन पर्पस। उसके अलावा अगर आप किसी अदर पर्पस के लिए इंडिया के बाहर पैसा भेजते हैं, अगर आपने अदर पर्पस के लिए इंडिया के बाहर पैसा भेजा तो उसमें गाइस अमेंडमेंट है और यहां पे चेंज है, वो ध्यान देना। अमेंडमेंट क्या है, अगर आप भेज रहे हैं अप टू थर्टीएथ सितंबर 2023, और ये अमेंडमेंट को याद रखना है with the date because exam में आएगा, थर्टीएथ सितंबर तक आपने इंडिया के बाहर पैसा भेजा तो यहां पे टीसीएस की रेट 5% है एंड गाइस फर्स्ट अक्टूबर 2023 ऑनवर्ड्स यहां पे टीसीएस की रेट 20% हो गई है। मींस अप टू आपने थर्टीएथ सितंबर तक पैसा भेजा इंडिया के बाहर एलआरएस में for the other purpose. Other purpose means India के बाहर घर खरीदने के लिए, इंडिया के बाहर शेयर्स खरीदने के लिए, इंडिया के बाहर और कोई पर्पस के लिए आपने पैसा भेजा तो आपका थर्टीएथ सितंबर तक भेजा तो वहां पे रेट 5% है। फर्स्ट अक्टूबर ऑनवर्ड्स ये जो टीसीएस का रेट है ये आपका 20% हो गया है इंस्टेड ऑफ द 5%। अब यहां पे एक और चीज समझना आप लोग कि सर ये जो 5% 20% हुआ, बट यहां पे भी क्या 7 लाख का लिमिट है? आंसर इज यस, 7 लाख के ऊपर वाले पे आपका टीसीएस आएगा 5% या 20%। लेकिन एक चीज समझना, ये जो लिमिट है, ये लिमिट जो 7 लाख है, 7 लाख तक टीसीएस नहीं आता, क्या ये 7 लाख का लिमिट अलग-अलग है? अलग-अलग means medical purpose, educational purpose, घर लेके लिए, अदर पर्पस के लिए, क्या सबके लिए सेवन, सेवन लाख का रिलीफ मिलेगा, मींस एग्जेम्पशन मिलेगा, उसके ऊपर वाले पे टीसीएस आएगा? Answer is no. This 7 lakh limit is a aggregate. Aggregate means पूरे साल में मिला के आप 7 लाख से ज्यादा अगर पैसा इंडिया के बाहर भेजते हुए तो एक्सेस वाले पे टीसीएस आएगा 5% और 20% और 0.5% व्हाट एवर केस में भी। अब एक चीज समझना, एक एग्जांपल लेते हैं। मैंने इंडिया के बाहर पहले 10 लाख भेजा आईसीआईसीआई बैंक से एजुकेशनल पर्पस के लिए, तो 10 लाख में से 7 लाख पे टीसीएस नहीं आएगा।
उसके बाद 3 लाख पे टीसीएस आ गया। अब एक बात समझना, 10 डेज के बाद मैं कोटक बैंक जाता हूं और कोटक से वापस 10 लाख भेजता हूं, तो क्या पूरे 10 लाख पे टीसीएस आएगा या यहां पे भी सिर्फ 3 लाख पे टीसीएस आएगा? राइट आंसर इज पूरे 10 लाख पे, क्योंकि ये भी इस बार का अमेंडमेंट है। और आप कॉम्पैक्ट देखोगे तो मैंने बहुत बढ़िया बढ़िया एग्जाम्पल देके दे रखे हैं। देखो कॉम्पैक्ट जब बनाते हैं ना, इतनी मेहनत करता हूं ना मैं, आप उसको समझ नहीं सकते, but that is a really hard work, जिसमें मैंने ऐसे एग्जाम्पल बना के रखे जो आप देखोगे यहाँ पे इस, इस आरटीपी में काम आएंगे। तो वहां पे कैसा होता है ना, अगर आप अलग अलग डीलर के थ्रू भेज रहे हैं तो भी उसमें अलग अलग ऑथोराइज डीलर के थ्रू भेज रहे हैं, तो आपको जब दूसरे ऑथोराइज डीलर के थ्रू भेजेंगे ना, तो दूसरे वाला एक आपसे मांगेगा अंडरटेकिंग, और वो बोलेगा कि इससे पहले आपने कहीं भेजा है क्या पैसा, अगर आपने भेजा है तो वो लिख के देना पड़ेगा, तो वो वापस से आपको 7 लाख का वो एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा। तो जैसे पहली बार मैंने आईसीआईसीआई के थ्रू 10 लाख भेजा, 3 लाख पे टीसीएस आया, दूसरी बार मैं कोटक के थ्रू भेज रहा हूं तो पूरे 10 लाख पे टीसीएस आएगा, पूरे जो 10 लाख है वो पूरे 10 लाख पे टीसीएस आएगा। This is about the section 206C 1G। अब एक बात समझना, 206C 1G में एक और पार्ट है जिसको बोला जाता है ओटीपीपी। ओटीपीपी, ओटीपीपी का मतलब होता है ओवरसीज टूर पैकेज प्रोग्राम। यहां पे ओटीपीपी, ओटीपीपी का मतलब होता है ओवरसीज टूर पैकेज प्रोग्राम। अगर मान लो आप इंडिया के बाहर घूमने जा रहे हैं और घूमने का मतलब वहां पे सिर्फ फ्लाइट होटल नहीं है, अगर आपने सिर्फ फ्लाइट बुक कराई किसी से, मेक माई ट्रिप से वगैरह, तो टीसीएस नहीं आएगा, या सिर्फ होटल बुक कराया तो टीसीएस नहीं आएगा। आपने पैकेज खरीदा है, जैसे हनीमून पैकेज वगैरह खरीदते हैं तो वहां पे टीसीएस आएगा। इसमें कैसा है, इसमें कोई 7 लाख का बेसिक एग्जेम्पशन वगैरह कुछ नहीं है, ठीक है। ओटीपीपी के लिए आप कितना भी पैकेज खरीदते हैं उस पर आपका 5% की रेट से टीसीएस आएगा। ओटीपीपी के लिए टीसीएस का रेट 5% है। अगर मैंने 2 लाख का पैकेज खरीदा तो भी 5%, मैंने 6 लाख का पैकेज खरीदा तो भी 5%, मैंने 10 लाख का पैकेज खरीदा तो 10 लाख पे पूरा 5%। लेकिन एक चीज समझना, एक अमेंडमेंट हुआ, अमेंडमेंट हुआ that is from 1 October 2023, और वो अमेंडमेंट ये बोलता है कि अगर आपने ओटीपीपी परचेज किया टिल थर्टीएथ सितंबर 2023 तो टीसीएस का रेट 5% रहेगा, 5% रहेगा, मतलब कितना भी अमाउंट है पूरे पे 5%, कितना भी अमाउंट है। लेकिन गाइस इन्होंने क्या किया, 1 अक्टूबर 2023 से एक अमेंडमेंट किया, उसमें यह बोला कि आपका पैकेज का वैल्यू अप टू 7 लाख है ना, अप टू 7 लाख है, तो टीसीएस का रेट 5% रहेगा। लेकिन अगर 7 लाख से अबोव है, आपका जो पैकेज है वो 7 लाख से अबोव है, तो 7 लाख तक तो आपका 5% रहेगा, और बेटा 7 लाख के ऊपर वाला जो रहेगा उस पे आपका 20% की रेट से टीसीएस आएगा। तो जैसे मैंने 7 लाख के ऊपर वाला कोई पैकेज बुक कराया, लेकिन 1 अक्टूबर 2023 या उसके बाद में कराया, तो 7 लाख तक के अमाउंट पे 5%, 7 लाख के ऊपर वाले पे 20% की रेट से टीसीएस आएगा।
अब एक और चीज समझना, ये जो सेक्शन है ओटीपीपी वाली, ये सेक्शन नहीं लगेगी। कब नहीं लगेगी पता है? कि अगर कोई नॉन रेजिडेंट है एंड वो इंडिया आता है घूमने के लिए और इंडिया में रह के कोई पैकेज बुक कराता है तो उस पर ये सेक्शन नहीं लगेगी। एग्जाम्पल के लिए मान लो, फॉर एन एग्जाम्पल, एक बंदा है रोनाल्डो। रोनाल्डो पहले इंडिया आया, अब इंडिया के बाद उसको लगता है कि मेरे को मालदीव जाना चाहिए, ठीक है, तो उसने इंडिया में बैठे बैठे मालदीव पैकेज बुक कराया, वो नॉन रेजिडेंट है, तो इंडिया में बैठे बैठे उसने मालदीव का ओटीपीपी बुक कराया, तो उस पर यह सेक्शन नहीं लगेगी। लेकिन आप एक बात बताओ, आप रेजिडेंट हो और आप वर्ल्ड में किसी भी वेंडर के थ्रू पैकेज बुक कराते हो तो टीसीएस आएगा। जैसे मैं इंडिया में बैठा हूं और इंडिया में बैठे बैठे मान लो फॉर एन एग्जांपल एक दुबई का वेंडर है और उसके थ्रू मैंने कोई पैकेज बुक कराया, तो क्या टीसीएस आएगा? आंसर is आएगा, because मैं रेजिडेंट हूं तो इसमें टीसीएस आएगा। चलिए इसी बेसिस पे, इसी नॉलेज के बेसिस पे हम क्या करते हैं, पहला जो क्वेश्चन है उस क्वेश्चन को अपन सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। आ जाइए सब लोग। The following detail pertaining to the mister Sahil and his friend Akhil. पहले साहिल की बात करते हैं। साहिल के केस में क्या हुआ देखिए, amount remitted to his elder son Aarav, उसका एक बड़ा बेटा है Aarav, who is pursuing 2 year MBA program from the Columbia University USA. USA की कोलंबिया यूनिवर्सिटी से वो बंदा क्या कर रहा है, एमबीए कर रहा है, उसको पैसा भेज रहा है ये। Out of the own saving through the HDFC Bank and authorized dealer under the liberalized remittance scheme of the RBI. वो एजुकेशन के लिए भेज रहा है, लेकिन वो अपनी ओन सेविंग से भेज रहा है, लोन लेके नहीं भेज रहा। और उसको कितना भेज रहा है, फिफ्थ जुलाई 2023 को थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड भेज रहा है। To meet day to day expenses for study purpose. देखो day to day expenses for study purpose वो भी एजुकेशनल पर्पस ही माना जाता है। उसके लिए उसने टेंथ मई को भेजा वन ट्वेंटी, ट्वेंटी नाइन सितंबर को भेजा नाइंटी, फर्स्ट जैन को भेजा वन थर्टी फाइव। और उसके बाद through Axis Bank and authorise dealer under the LRS out of loan towards the tuition fees. अब लोन लेके और उसने भेजा three lakh fifty thousand and three lakh fifty thousand two different different date पे। उसके साथ साथ में उसने ओन सेविंग में भेजा mid day to day expenses के लिए फर्स्ट जुलाई 2023 को, और वो भेजा एक्सिस बैंक के थ्रू करके, ठीक है। पहले जो ऊपर भेजा था वो एचडीएफसी बैंक के थ्रू था या, और दूसरा वाला है वो एक्सिस बैंक के थ्रू भेजा है, ठीक है। चलिए, बट दो सब है जो चल रहा है वो एजुकेशन पर्पस के लिए ही चल रहा है। डन, एजुकेशन पर्पस के लिए, यस। हाँ, next part, to complete the formalities of admission Sahil visited the USA on April only, to which he purchased a tour package from the Messrs Get to Travel, a foreign tour operator, and remit money under the LRS on 5th April 2023. International travel ticket and hotel accommodation are included in the, the package. अब एक बात समझना, इसने पैकेज खरीदा फाइव लाख ट्वेंटी थाउजेंड का। तो जब आप पैकेज खरीदते हो ना, तो पैकेज पे भले आपने किसी भी फॉरेन की वेबसाइट से पैकेज खरीदा, बट आप रेजिडेंट हो, अब साहिल जो है वो रेजिडेंट है, उसके बारे में कुछ भी नहीं दे रखा, तो साहिल इज अ रेजिडेंट और उसने पैकेज खरीदा तो पैकेज पे सीधा टीसीएस आ जाएगा। टीसीएस की रेट क्या है, देखो थर्टीएथ सितंबर तक आप पैकेज खरीदे तो सब पे पांच परसेंट, थर्टीएथ सितंबर के बाद है तो आपका सेवन लाख तक पांच परसेंट, सेवन लाख के ऊपर जो है वो ट्वेंटी परसेंट, तो यहाँ पे तो पांच परसेंट आ जाएगा, तो सीधा पांच लाख बीस हजार पे पांच परसेंट की रेट से टीसीएस आ जाएगा, तो आपका ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड है ये टीसीएस होगा पैकेज के केस में। चलिए आगे क्या दे रखा है, Mister Sahil has furnished undertaking containing the detail of the earlier remittance to HDFC Bank and Axis Bank. He has also furnished his PAN to the authorized dealer and to the seller of overseas tour package program. उसने पेन नंबर वगैरह दिया है और वो अंडरटेकिंग भी देता है। जब पहला कोई ट्रांसफर किया उसके बाद दूसरा ट्रांसफर कर रहा है तो उस टाइम पे वो अंडरटेकिंग भी दे रहा है। अब चलिए अपन देखते हैं कहां कहां पे क्या होगा। अखिल के बारे में अपन बाद में पढ़ेंगे, कुछ एमसीक्यूज दे रखे हैं, पहले एमसीक्यूज देख लेते हैं। Is HDFC Bank required to collect tax at source on amount remitted by the Sahil? चलो एक काम करते हैं, पहले अपन देखते हैं कि कौन-कौन से अमाउंट पे कैसे टीसीएस आएगा। पहली चीज तो ये जो बंदा, जो बंदा साहिल है वो जो भी पैसा भेज रहा है वो आरव को भेज रहा है, उसका बेटा जो कि एजुकेशन कर रहा है इंडिया के बाहर। तो ये जो भी भेज रहा है सब एजुकेशन पर्पस के लिए भेज रहा है, ये भी एजुकेशन पर्पस के लिए, ऑथोराइज डीलर ये भी एजुकेशन, हाँ, तो ये जो भी भेज रहा है एजुकेशन पर्पस के लिए भेज रहा है। अब एक बात समझना, आप सबसे पहली डेट बताओ, सबसे पहले कब भेजा था? तो सबसे पहले आपका अप्रैल मई में नहीं भेजा, ये जुलाई में भेजा, ये मई में भेजा, ये सितंबर में भेजा, ये आपका जनवरी में भेजा, ये अक्टूबर में भेजा, ये नवंबर में भेजा एंड ये जुलाई में भेजा। तो मैं बताऊं सबसे पहले I think उसने जो भेजा वो टेंथ मई को भेजा, ठीक है। तो टेंथ मई को डे टू डे ऑपरेशन के लिए उसने भेजा, डे टू डे के लिए। तो एक बात बताओ, डे टू डे एक्सपेंसेस के लिए तो वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड सबसे पहले भेजा। मैं बताऊं इस पे टीसीएस नहीं आएगा क्योंकि आपको सेवन लाख तक तो टीसीएस नहीं आएगा ना, तो पहले वाले टीसीएस नहीं आएगा इस पे। उसके बाद में वन ट्वेंटी के बाद ये मई में भेजा, तो मई वाला है ये आपका क्लियर हो गया, इस पे टीसीएस नहीं आएगा। मई के बाद जून में कोई भेजा, जून में नहीं भेजा, जुलाई में भेजा। बट जुलाई में इसने एक तो फर्स्ट जुलाई को भेजा ये वाला वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, तो ये one lakh fifty thousand Axis bank के थ्रू भेजा, तो इस पे भी टीसीएस नहीं आएगा, नो टीसीएस, नो टीसीएस। उसके बाद आपका कितना हो गया, तो देखो 120 प्लस आपका 150 टोटल कम्स टू 270 हो गया है। उसके बाद जुलाई में उसने ये भेजा 350 भेजा, तो इस पे भी आपका टीसीएस नहीं आएगा, नो टीसीएस प्लस थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड, तो टोटल 620 हो गया, 620 तक हो चुका है, ठीक है। उसके बाद जुलाई के बाद आप देखिए अगस्त में कुछ भेजा गया, अगस्त में कुछ भी नहीं है, ये सितंबर में भेजा। अब एक बात बताइए, सितंबर में उसने 90,000 भेजा, बट 90,000 में से 80,000 पे टीसीएस नहीं आएगा क्योंकि 7 लाख की लिमिट यहाँ पे 80,000 तक तो रहेगी। तो मैं बोलूं इस 90,000 में से अप टू 80,000 जो है उस पे तो नो टीसीएस, लेकिन गाइस दस हजार पे टीसीएस आ जाएगा और कौन सी रेट से आएगा? Five percent. Why five percent? Because ये एजुकेशनल लोन वाला नहीं है। लोन वाला जो है ये नीचे वाला, ये लोन वाला है करके, ठीक है। एजुकेशनल ट्यूशन फीस जो है ये लोन अमाउंट से लिया हुआ ये है, तो ऊपर वाला लोन वाला नहीं है। तो लोन वाला नहीं है तो एजुकेशनल पर्पस के लिए कभी भी भेजते हो फाइव परसेंट का टीसीएस आएगा। तो फाइव परसेंट टीसीएस में टेन थाउजेंड पे अगर आप फाइव परसेंट करेंगे तो आपका फाइव हंड्रेड रुपीज है वो आपका टीसीएस आ जाएगा। यहाँ पे फाइव हंड्रेड आपका टीसीएस आएगा। ये बात हो गई तुम्हारी सितंबर की। अब एक बात बताइए, उसके बाद में ये ऊपर वाला कवर हो गया था। अब अक्टूबर एंड नवंबर, ये जो दो पैसे भेजे अक्टूबर एंड जनवरी, पहले अक्टूबर में देखते हैं। तो अक्टूबर में थ्री लाख फिफ्टी भेजा, ये एजुकेशनल पर्पस के लिए भेजा है, बट एजुकेशनल लोन लेके भेजा है, तो इस पे टीसीएस का रेट है वो आपका जीरो पॉइंट फाइव परसेंट रहेगा। तो आप थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड पे point five percent it's comes to the सत्रह सौ पचास रुपया, वन सेवन फाइव जीरो का टीसीएस आएगा। अब एक बात बताओ, अक्टूबर के बाद <laughs> नवंबर में कुछ भी नहीं है, दिसंबर में कुछ भी नहीं है, जनवरी में भेजा वन थर्टी फाइव, तो इस वन थर्टी फाइव पे पांच परसेंट की रेट से टीसीएस आएगा। तो वन थर्टी फाइव पे five percent TCS comes to the six seven five zero, तो six seven five zero. And guys उसके बाद लास्ट ये एक एजुकेशनल पर्पस के लिए और भेजा, तो जिसपे पॉइंट फाइव परसेंट आपका one seven five zero, why point five percent, because ये एजुकेशनल लोन लेके भेजा है। तो ये आपके टीसीएस आएंगे। पहला क्वेश्चन आपसे क्या पूछा है? पहला क्वेश्चन आपसे पूछा है एचडीएफसी बैंक। तो मैं अगर एचडीएफसी बैंक की बात करूं तो एचडीएफसी बैंक के थ्रू ये पहला भेजा था, इस पे टीसीएस नहीं आएगा। दूसरा वन ट्वेंटी भेजा, उस पर भी टीसीएस नहीं आएगा। ट्वेंटी नाइन सितंबर को फाइव हंड्रेड आएगा टेन थाउजेंड पे, एंड फर्स्ट जनवरी को सिक्स सेवन फाइव जीरो आएगा। तो five hundred and six seven five zero, this two are correct answer, five hundred and six seven five zero. So I think C is the correct answer, right? So C is the correct answer. इतना एचडीएफसी बैंक टीसीएस कलेक्ट करेगी। दूसरा, is Axis bank TCS collect करेगी, और अगर करती है एक्सिस बैंक तो कौन से अमाउंट पे करेगी? तो मैं आपको बताऊं, एक्सिस बैंक जो टीसीएस है वो कौन से अमाउंट पे करेगी, तो देखिए ये दो एक्सिस बैंक के थ्रू भेजे थे, तीन, तो यहां पे ये पहले वाले पे टीसीएस नहीं आएगा। दूसरे वाले जो है इस पे आपका सत्रह सौ पचास, one seven five zero, one seven five zero ये टीसीएस आएगा। तो एक्सिस बैंक जो टीसीएस कलेक्ट करेगी वो आपका one seven five zero and one seven five zero. So यहां पे भी C is the correct answer. यहां पे भी आप देखोगे one seven five zero, one seven five zero, C is the correct answer. So first दो क्वेश्चन का आंसर मैं एक बार सॉल्यूशन में भी चेक कर लेता हूं। फर्स्ट दो क्वेश्चन का आंसर जो है वो आपका सी है। देखो मोस्ट ऑफ आंसर आपके सी ही आते हैं करके, ठीक है। तो फर्स्ट दो क्वेश्चन का आंसर है दैट इज द सी। चलिए उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोलता है? Is tax is required to be collected at source on the amount remitted for the tour package. भाई उसने जो टूर पैकेज खरीदा था बाय the साहिल, तो पैकेज ओटीपीपी खरीदा है और वो सितंबर से पहले खरीदा है, तो पांच परसेंट का रेट रहता है, सीधी सी बात है। तो पांच परसेंट है वो आपका छब्बीस हजार टीसीएस आएगा। Answer is A is a correct answer. Yes, TCS is a twenty six thousand. चलिए उसके बाद में इस साहिल ही था ना, हाँ साहिल, उसके बाद का क्वेश्चन I think अखिल से रिलेटेड है। अखिल का जो डेटा दे रखा है वो अपन रीड कर लेते हैं। चलिए अब अपन चलते हैं अखिल के डेटा पे। Mister Akhil is a Indian citizen. तो पहली चीज, ये बंदा भारत का नागरिक है, इंडियन सिटीजन है। Got the job offer from the Wellbeing INC Dubai based company of the A I A E D, that is, uh, UAE जो दिरहम रहता है, वो उसका 10,500 पर मंथ का उसका जॉब लगा। He left for Dubai on the 29 March 2023, means last year ही वो बंदा दुबई जा चुका था इंडिया से। And join the Wellbeing from the 1 April 2023 से उसने फॉरेन में दुबई में कंपनी ज्वाइन की। He return to India on 15 December 2023, 15 दिसंबर 2023 को वो इंडिया आया। On the leave of the 15 days, 15 दिन की छुट्टियां थी। On 23rd December 2023, he went on the 7-day tour to the Bali with his wife and son, and thereafter he directly went to Dubai with his wife and son. अब एक बात समझना, वो बंदा इंडिया आया था 15 डेज के लिए, 29, वो जो बंदा इंडिया आया था वो कौन सी डेट को आया था? 15 दिसंबर को आया था, लेकिन वो 23 दिसंबर को वापस चला गया। कहां पे? सिंगापुर गया, और सिंगापुर घूमने गया, और वो सिंगापुर घूमने गया, आ, हाँ, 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 he returned to India on 15, he went on 7 day tour to Bali, sorry Bali गया करके, बाली घूमने गया, और बाली घूमने गया वो इंडिया छोड़ के गया 23 दिसंबर 2023 को। तो इंडिया आया था 15 दिसंबर, तो 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, सो ओनली 9 डेज वो इंडिया में था। ओनली 9 डेज के लिए वो इंडिया में था। अब एक बात समझना, ओनली 9 डेज के लिए इंडिया में था और वो इंडिया में था ही नहीं। तो एक बात बताओ, जब वो 9 डेज के लिए ही इंडिया में था तो आपकी बेसिक कंडीशन पहली सेटिस्फाइड नहीं हो रही, दूसरी भी सेटिस्फाइड नहीं हो रही, तो वो बंदा क्या हो जाएगा तुम्हारे लिए नॉन रेजिडेंट बन जाएगा। अखिल जो है वो नॉन रेजिडेंट। लेकिन ध्यान देना आगे क्या दे रखा है। On 16 December 2023 he purchased a tour package for Bali from the Make Your Trip and Indian tour operator for which he paid the seven lakh fifty thousand towards the flight ticket and hotel accommodation. उसने एक पैकेज खरीदा जब वो इंडिया में था, तो बाली का पैकेज उसने इंडिया से ही बुक कराया इंडियन टूर ऑपरेटर से। अगर वो नॉन रेजिडेंट है तो टीसीएस नहीं लगेगा, क्योंकि नॉन रेजिडेंट अगर इंडिया आता है और वहां से कोई पैकेज बुक कराता है तो उस पर टीसीएस नहीं आता। During the financial year 23-24, he has a business income of four lakh twenty thousand from retail shop in India and interest on fixed deposit and saving bank account with Canara Bank is 8,000 rupees respectively. He is not liable to pay tax in Dubai. Assume 1 AED is 23. अब एक बात समझना, पहली चीज उसका रेसिडेंशियल स्टेटस क्या है, 6-1 के हिसाब से वो नॉन रेजिडेंट है क्योंकि दोनों ही बेसिक कंडीशन सेटिस्फाइड नहीं कर रहा।
लेकिन आपको पता है एक सेक्शन हुआ करती है, that is the section six one A, और सिक्स वन ए क्या बोलती है? Deemed residency. अगर याद रहेगा क्लास, तो क्लास में मैंने एग्जांपल दिया था टेक्निकल गुरुजी का, क्या वो इंडियन सिटीजन है बट मान लो दुबई में रहता है और उसको कहीं पे भी पूरे वर्ल्ड में टैक्स नहीं लगता due to his domicile, then deem to be India का रेजिडेंट माना जाएगा अगर इंडिया में उसकी इनकम 15 लाख से ज्यादा है। Indian income is more than 15 lakh. अब एक बात बताओ, ये जो बंदा है ये कहीं का रेजिडेंट नहीं है बट इंडियन सिटीजन है और वर्ल्ड में कहीं टैक्स नहीं लग रहा उसको, तो इंडिया का डीम्ड रेजिडेंट माना जा सकता है अगर इंडिया में उसका इनकम 15 लाख से ज्यादा है। लेकिन आप देखोगे इंडिया में उसका इनकम कितना है पता है? इंडिया में उसका इनकम four lakh twenty thousand and one lakh twenty thousand and eight thousand. तो ये इनकम 15 लाख से ज्यादा नहीं है तो वो डीम्ड रेजिडेंट में नहीं है, इसका मतलब वो नॉन रेजिडेंट हो गया। और नॉन रेजिडेंट ने अगर इंडिया में कोई पैकेज खरीदा तो उस पे बेटा नॉन रेजिडेंट ने इंडिया में कोई पैकेज खरीदा तो उस पैकेज पे कोई भी टीसीएस नहीं आएगा। तो चलिए नेक्स्ट एमसीक्यू क्या बोलता है यहाँ पे, तो that is the MCQ number 4। क्या दे रखा है देखिए, does make the trip trip your trip required to collect TCS the amount received from the tour package to Bali from Akhil? Answer is no. Why no? Because he is a non-resident. No taxes, tax is required to, no tax is required to collect it at source. Now next part. What is the total income of Akhil for assessment year 24-25? Assume he has shifted out of default tax regime under section 115 BAC. तो अखिल जो है अगर वो 115 BAC नहीं लेता, नॉर्मल प्रोविजंस के हिसाब से जाता है, तो उसका इंडिया में इनकम कितना होगा? तो इंडिया में देखो अगर नॉन रेजिडेंट है तो नॉन रेजिडेंट के लिए सिर्फ इंडिया की इनकम टैक्सेबल होगी, तो नॉन रेजिडेंट के लिए इंडिया की इनकम टैक्सेबल होगी। तो इंडिया में कौन-कौन सी इनकम है देखिए, तो सबसे पहले तो उसका भाई साहब बिजनेस इनकम जो है पीजीबीपी का इनकम 420 है, उसके बाद में उसका एफडी का इंटरेस्ट जो है, FD interest and saving bank interest, FD का इंटरेस्ट 120 है, सेविंग बैंक का 8000 है और कुछ भी नहीं है। सो 420 प्लस 1,20,000 प्लस 8,000 टोटल कम्स टू 5,48,000। अब एक बात समझिए, और तो इसकी कोई इनकम नहीं है इंडिया में। एक बार वापस पढ़ रहा हूं मैं लास्ट वाले तीन लाइनें। During financial year 23 he has a business income in India 420, retail shop, fixed deposit and saving account with Canara Bank 120 and 8000। ठीक है, चलिए अब एक बात समझना, ये नॉन रेजिडेंट है, अगर 115 बीएससी नहीं ले रहा तो डिडक्शन मिलेगा। क्वेश्चन ये आता है क्या एटीटीटीए का डिडक्शन मिलेगा या नहीं सेविंग बैंक इंटरेस्ट पे? Right answer is saving bank interest पे आपका एटीटीटीए का डिडक्शन मिलेगा। आप अगर पढ़-, देखोगे ना एटीटीटीए, वहां रेजिडेंट वर्ड नहीं लिखा हुआ, वहां लिखा है इंडिविजुअल एंड एचयूएफ। तो जब इंडिविजुअल एंड एचयूएफ लिखा हुआ है तो एटीटीटीए का डिडक्शन ले लीजिए 8000।
और 8000 एटी टीटीए का डिडक्शन ले लिया तो फाइव लाख फोर्टी थाउजेंड है वो उसका नेट टैक्सेबल इनकम हो जाएगा। देखो एटी टीटीबी है ना, वो सिर्फ रेजिडेंट सीनियर सिटीजन के लिए होता है, एटी टीटीए ऑल इंडिविजुअल एचयूएफ के लिए होता है। तो यहाँ पे फाइव लाख फोर्टी थाउजेंड है वो आपका इनकम हो जाएगा। तो right answer is D, five lakh forty thousand. What would be the amount of tax liability computed in the most beneficial manner of Akhil? Akhil के लिए क्या ज्यादा बेनिफिशियल रहेगा, 115 बीएसी या नॉन 115 बीएसी? अब एक बात बताओ, अगर वो 115 बीएसी नहीं लेता नॉर्मल केस में तो 540 पे टैक्स आएगा। अब आप 540 पे टैक्स कैसे निकालोगे? अप टू 2.5 लाख तक कोई टैक्स नहीं आएगा। उसके बाद आपका 2.5 लाख से लेके और 5 लाख जो है उसमें आपका 12,500 आ जाएगा। एंड गाइस 5 लाख से ऊपर और आपका 5.4 तो 40,000 पे आपका 20%, it's comes to the 8,000। तो मैं बताऊं आपका 20,500 आ जाएगा। अब एक बात समझना, यहां पे 5 लाख से ज्यादा इनकम है तो आपका 87 ए के रिबेट का तो सवाल ही नहीं है। तो 20,500 आया, 20,500 में 20,500 plus 4%, so it will be a 21,320 है, उतना आपका नेट टैक्स पेबल आएगा। लेकिन अगर आप 115 बीएसी लेते तो मुझे बताइए, आप 115 बीएसी लेते तो उस केस में ये डिडक्शन नहीं मिलता। तो आपकी इनकम 5,48,000 होगी और 5,48,000 पे स्लैब रेट से टैक्स निकालिए 115 बीएसी, तो 115 बीएसी में अप टू 3 लाख तक कोई भी टैक्स नहीं आता। उसके बाद आपका 3 लाख से लेके और 5.48 तक 5% आएगा। तो यहां पे देखिए 5,48,000 minus 3 lakh multiply by 5%, it's comes to the 12,400। अब क्वेश्चन ये आता है कि सर 115 बीएसी ले रहा है, क्या 87 ए का रिबेट मिलेगा क्या? क्योंकि 87 ए का रिबेट कब मिलता है? 87 ए का रिबेट तब मिलता है, 87 ए का रिबेट है वो तब मिलता है, 87 ए का रिबेट जो है वो तब मिलता है जब आपकी इनकम अप टू 7 लाख है। तो 25,000 और टैक्स अमाउंट क्या इसमें मिलेगा? नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि 87 ए का रिबेट है ना वो सिर्फ रेजिडेंट इंडिविजुअल को मिलता है और ये बंदा रेजिडेंट इंडिविजुअल नहीं है। आप देखेंगे ये बंदा नॉन रेजिडेंट है, अभी तो अपन ने देखा था ये बंदा जो है वो नॉन रेजिडेंट है, और जब ये बंदा नॉन रेजिडेंट है तो यहाँ पे 87 ए का रिबेट नहीं मिलेगा। तो बेटा 12,400 में सीधा 4% हेल्थ एंड एजुकेशन सेस ऐड कर दीजिए तो आपका आ जाएगा 12,896, या मैं ऐसा बोल सकता हूं 12,900 आ जाएगा। तो 12,900 that will be the more beneficial as per section 115 BAC। तो 115 बीएसी के हिसाब से 12,900 इज अ करेक्ट आंसर, आपका B, B is a correct answer.
कौन सा क्वेश्चन था? सिक्स था ना, तो ए डी डी बी, तो यहाँ पे ए डी डी बी सही है। चलिए डन। अब अपन चलते हैं अगले वाले केस सिनेरियो पे। सेकेंड केस सिनेरियो आपका टैक्सेशन ऑफ ट्रस्ट टॉपिक से है, चैरिटेबल एंड रिलीजियस ट्रस्ट। देखिए क्या दे रखा है। Seva Niketan, a charitable trust registered under section 12 AB, runs a educational institution which is engaged solely in the education and a hospital for the treatment of persons suffering from the mental disorder solely for philanthropic purpose. The trust furnished the following information. तो अब एक बात समझना, एक ट्रस्ट है जो कि एजुकेशन में भी है, साथ-साथ में मेडिकल में भी है, तो आपका हॉस्पिटल भी है, आपका स्कूल भी है, और ये होली एजुकेशनल पर्पस के लिए है और होली फिलेंथ्रोपिक पर्पस के लिए है हॉस्पिटल। अब एक बात समझना, आगे क्या दे रखा है। The total receipt of the trust for the previous year 23-24 for educational institution is 3.10 crore and hospital is 3.4 crore. तो इस साल का इनका जो ग्रॉस रिसिट है वो ग्रॉस रिसिट में 3.10 करोड़ है वो स्कूल से है, एंड बाकी वाला 3.40 है वो आपका हॉस्पिटल से। तो टोटल कितना हो जाएगा आपका 6.5 हो जाएगा। टोटल जो है वो आपका 6.5 करोड़ हो जाएगा। अब क्वेश्चन यहाँ पे ये आता है कि क्या यहाँ पे 1023 सी का एग्जेम्पशन मिलेगा या नहीं। अगर आपको याद रहे तो हमने 1023 सी में दो क्लॉज पढ़े थे, that is triple one A D and एक क्लॉज होता है ट्रिपल वन ए ई करके। तो एक तो होता है ट्रिपल वन ए डी और एक होता है ट्रिपल वन ए ई। वो क्लॉज क्या बोलते हैं कि अगर कोई भी मेडिकल या एजुकेशनल पर्पस के लिए कोई इंस्टीट्यूशन है और उसका ग्रॉस रिसिप्ट सबका मिला के, मींस एजुकेशन मेडिकल का मिला के अप टू 5 करोड़ है, तो उनकी इनकम पूरी एग्जेम्प्ट है, उसमें कोई रजिस्ट्रेशन की भी जरूरत नहीं, कोई वो 15% 85% कुछ नहीं करना। तो यहाँ पे एक बात बताइए, ये 5 करोड़ से ज्यादा है, क्योंकि आप देखेंगे यहाँ पे 3.10 करोड़ एंड 3.4 करोड़, तो टोटल आपका कितना हो गया 6.5 करोड़, जो कि 5 करोड़ से ज्यादा है। तो यहाँ पे 1023 सी का जो एग्जेम्पशन ट्रिपल वन ए डी और ट्रिपल वन ए ई है वो तो नहीं मिलेगा, ठीक है। तो चलिए इसका जो पहला ही I think MCQ है वो एमसीक्यू वही बोलता है कि Seva Niketan wants to claim the exemption under section 1023, triple one A D and triple one A E, क्या वो मिलेगा या नहीं मिलेगा? आंसर is वो नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? No, it cannot, since the aggregate receipt from education and hospital is more than the 5 crore. So C is the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं। इसमें इनको वॉलंटरीली कंट्रीब्यूशन मिला है, मींस डोनेशन मिला है, that is included in the one above. तो जो ये वन ऊपर है इसमें ये दे रखा है 6.5 करोड़ में इंक्लूड है कितना, Received during the previous year from the public amounting to 1.5 lakh, तो 1 करोड़ 5 लाख का डोनेशन मिला है, लेकिन it include the corpus donation 55 lakh for the purchase of the building of the trust and 20 lakh is anonymous donation. अब एक बात समझना, यहां पे मैं ले रहा हूं, इनको जो टोटल डोनेशन मिला है वो आपका 1 करोड़ टोटल डोनेशन जो मिला है वो 105 लैक्स है, एल लिखता हूं 5 लैक्स, ठीक है। अब एक बात समझना, इसमें से इनको 55 तो कॉर्पस मिला है, कॉर्पस है वो 55 है, उसके बाद एनोनमस जो है वो एनोनमस 20 है, तो बचा कितना 105 माइनस 55 माइनस 20, तो 30 है, ये आपका नॉर्मल डोनेशन है, नॉर्मल है वो आपका 30 लाख है। अब आगे क्या हुआ देखिए, during the previous year 23-24 the computer purchase for 80 lakh. अब इन्होंने क्या किया, इस साल में कुछ कंप्यूटर खरीदे हैं 80 लाख के, लेकिन उसमें कॉर्पस यूज किया है ऑफ द 30 लाख। एक बात बताइए, 80 लाख के कंप्यूटर खरीदे और जो ऊपर कॉर्पस की बात हो रही थी, इसमें जो कॉर्पस डोनेशन दे रखा है उसमें से उन्होंने 30 लाख यूज कर लिया। अब एक बात बताइए, पहली चीज तो ऊपर जो कॉर्पस डोनेशन दे रखा था ना, वो आपने बिल्डिंग के लिए दे रखा था। कॉर्पस डोनेशन किसको बोलते हैं? ऐसा डोनेशन जो कि स्पेसिफिक डायरेक्शन से मिलता है कि ये इस पर्टिकुलर स्पेसिफिक पर्पस के लिए यूज होना चाहिए, that is called corpus. तो ये जो कॉर्पस मिला था ये आपके बिल्डिंग पर्पस के लिए मिला था, लेकिन आपने इसको क्या किया, यूज कहां पे कर दिया, कंप्यूटर के लिए यूज कर दिया 30 लाख का। तो पहली चीज तो आपने ये गलत यूज किया है। अब गलत यूज किया है तो पहली चीज मैं बताऊं, ये कॉर्पस एग्जेम्प्ट नहीं होगा, ये टैक्सेबल हो जाएगा। जब आप अदर पर्पस के लिए यूज करोगे, कॉर्पस मिला था वो बिल्डिंग के लिए मिला था, आप इसको कंप्यूटर के लिए यूज कर रहे हो, तो ये 30 लाख है ना, ये आपके लिए टैक्सेबल हो जाएगा और ये टैक्सेबल हो जाएगा at the rate 30% under section 115 BBI। तो अंडर सेक्शन 115 बीबीआई वाली जो सेक्शन है उसमें ये टैक्सेबल हो जाएगा एट the rate 30% से, ठीक है। चलिए अब एक और चीज समझना, आगे क्या दे रखा है, इन्होंने लोन लेके बिल्डिंग खरीदा। अब एक बात बताओ, चलो ये टैक्सेबल तो होगा, लेकिन जो यहां पे कंप्यूटर खरीदा है कॉर्पस से, तो क्या वो कंप्यूटर खरीदा है वो इस साल के अप्लाइड में आएगा? आंसर is नहीं आएगा। आपने कॉर्पस में से अगर कुछ भी यूज करके कोई कंप्यूटर खरीदा है तो वो यहां पे अप्लाइड वगैरह में नहीं आएगा। अब एक और चीज समझना, अगर आपने लोन लेके कंप्यूटर खरीदा तो अपन ने कॉन्सेप्ट पढ़ा था कि अगर आप लोन से अमाउंट लेके और अगर मान लो आप कोई भी इस साल के एप्लीकेशन करते हो तो इस साल के एप्लीकेशन में नहीं आएगा, वो उस ईयर के एप्लीकेशन में आएगा जिस ईयर में आप लोन को वापस से रीपेमेंट करते हो। तो जिस ईयर में आप उस लोन का वापस से रीपेमेंट करोगे उस ईयर के में आएगा, तो बेटा इस साल के अप्लाइड में ये नहीं आएगा।
उसके बाद में आपने कोई वॉलंटरीली कंट्रीब्यूशन में आपके पास जो डोनेशन कोई मिला था उसमें से आपने यूज करके और इस साल कंप्यूटर खरीदा, तो क्या ये अप्लाइड में आ जाएगा? आंसर इज यस, ये आपका एप्लीकेशन माना जाएगा। तो कुल मिला के यहाँ पे एप्लीकेशन है वो आपका 25 लाख है, वो एप्लीकेशन माना जाएगा। तो देखिए आपने जो कंप्यूटर खरीदा 30 लाख कॉर्पस से खरीदा वो नहीं आएगा और वो सीधा टैक्सेबल भी हो जाएगा 115 बीबीआई में, क्योंकि आपने गलत पर्पस के लिए यूज किया है। दूसरा लोन से खरीदा वो अप्लाइड में ही नहीं आएगा। और तीसरा वॉलंटरीली कंट्रीब्यूशन आपके डोनेशन से अगर आपने कंप्यूटर खरीदे तो वो तुम्हारे अप्लाइड में आएगा। अब एक बात समझना, जो कॉर्पस डोनेशन था received during the current year are invested in, जो कॉर्पस डोनेशन आपको मिला था वो आपने कहां इन्वेस्ट किया? तो कॉर्पस डोनेशन आपको जो मिला था, आपको कितना कॉर्पस डोनेशन मिला था? आपको कॉर्पस मिला था that is the 55। 55 में से आपने गलत यूज कर दिया कंप्यूटर के लिए कितना, 30 लाख, आपके पास बचा कितना, 25 लाख। अब 25 लाख को कहां इन्वेस्ट किया? तो 25 लाख को आपने पोस्ट ऑफिस सेविंग बैंक में 10 लाख डाला, कोई दिक्कत नहीं है। आपने केनरा बैंक में फिक्स डिपॉजिट करा दिया, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन आपने एनबीएफसी में 10 लाख रुपया डाला, ये अलाउ नहीं होता। आपको पता है जब मैंने आपको 11.5 बताया था, 11.5 is the safe investment, कि जो भी ट्रस्ट का पैसा है उसको सेफ इन्वेस्टमेंट में डालना चाहिए। सेफ इन्वेस्टमेंट का मतलब होता है बैंक में डालो, पोस्ट ऑफिस में डालो करके, ठीक है। उसके साथ साथ में आप म्यूचुअल फंड की यूनिट खरीद सकते हैं, उसके बाद में डिपॉजिटरीज के शेयर खरीद सकते हैं, पब्लिक सेक्टर कंपनी जो होती है उनके शेयर्स वगैरह आप खरीद सकते हैं, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में पैसा डाल सकते हैं, इमूवेबल प्रॉपर्टी में पैसा डाल सकते हैं, वहां डाल सकते हैं, वहां एनबीएफसी में आप इन्वेस्ट नहीं कर सकते। तो ये आपने गलत इन्वेस्ट किया। अब एक बात समझना, 10 लाख रुपया जो गलत इन्वेस्ट किया ये भी आपके लिए सीधा 115 बीबीआई में टैक्सेबल हो जाएगा, ध्यान रखना। और ये तुम्हारा 30% से टैक्सेबल हो जाएगा 10 लाख। ये हमेशा ध्यान रखना, अगर कॉर्पस का पैसा है वो एग्जेम्प्ट होता है, आप अगर उसको 11.5 में इन्वेस्ट करेंगे सेफ इन्वेस्टमेंट में, बट ये सेफ इन्वेस्ट नहीं किया तो it is going to be taxable at the rate 30% under section 115 BBI। तो ये 115 बीबीआई के हिसाब से टैक्सेबल हो जाएगा 30% की रेट से। आगे क्या दे रखा है, deposited rupees 15 lakh towards the post office saving account which were utilized for the purchase of the building during the previous year 2021 and previous year 21-22 out of the corpus fund of 10 lakh and 5 lakh respectively. अब एक बात समझना, ये बड़ा इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है। ये कॉन्सेप्ट क्या बोलता है कि आपने 15 लाख इस साल डिपॉजिट किया कॉर्पस में, और वो डिपॉजिट क्यों किया? क्योंकि पिछले कुछ सालों में, एक साल आपने क्या किया था, पहले आपने बिल्डिंग के लिए ये पैसा इस साल में 10 लाख विड्रॉ किया था और इस साल में आपने 5 लाख विड्रॉ किया था और बिल्डिंग के लिए अप्लाई किया था, और इस बार आप वापस से उसको डिपॉजिटेड बैक करते हो। अब एक बात समझना, अगर आप कोई पैसा कॉर्पस फंड से विड्रॉ करते हो और ट्रस्ट पर्पस के लिए यूज करते हो, अगर कॉर्पस फंड से विड्रॉ किया और ट्रस्ट पर्पस के लिए यूज किया तो जिस ईयर में यूज किया उस ईयर में वो अप्लाइड नहीं माना जाएगा, वो अप्लाइड उस ईयर में माना जाएगा जिस ईयर में आप उसको वापस से deposited back into the corpus fund करते हो। और एक बात बताऊं, इस साल से एक अमेंडमेंट आया है। अमेंडमेंट ये आया है कि जिस ईयर में आपने जो अप्लाइड किया था, वो पैसा खर्च किया था, उस ईयर के एंड से 5 साल के अंदर अंदर वो डिपॉजिटेड बैक होना चाहिए उस कॉर्पस में।
या अगर लोन लेके कोई अप्लाई करते हो तो इस साल के अप्लाई में नहीं आएगा, जिस ईयर के अप्लाइड में आएगा, जिस ईयर में लोन वो रीपेमेंट करेंगे, बट लोन का रीपेमेंट होना चाहिए within 5 year from the end of the financial year in which that amount was applied. तो जिस ईयर में खर्चा किया तो उस ईयर के एंड से 5 साल के अंदर अंदर वो लोन का क्या होना चाहिए, रीपेमेंट होना चाहिए। अब एक बात समझना, तो यहाँ पे क्या हुआ, अब यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट ये है कि ये बेटा जो है ना, ये कॉन्सेप्ट कहाँ से आया है, अगर आपके पास कॉम्पैक्ट रहेगी तो ध्यान देना, कॉम्पैक्ट में मैंने वहाँ पे एक एक्सप्लेनेशन नंबर 4 दे रखी है और ये एक्सप्लेनेशन नंबर 4 से रिलेटेड पॉइंट है। आप एक्सप्लेनेशन नंबर 4 के पास में देखोगे ना तो मैंने लिखा हुआ है it is applicable from assessment year 22-23। देखो आप क्या लिखा हुआ है, असेसमेंट ईयर 22-23 से एप्लीकेबल होगा। इसका मतलब प्रीवियस ईयर 21-22 से लगेगा। ये जो अमेंडमेंट है, ये अमेंडमेंट आपके प्रीवियस ईयर 21-22 से लगेगा। कहां से लगेगा? प्रीवियस ईयर 21-22 से लगेगा। तो प्रीवियस ईयर 21-22 से क्या हुआ कि जिस ईयर में अगर कॉर्पस से पैसा निकाल के आप खर्चा करते हो तो उस ईयर के अप्लाइड में नहीं आएगा, जिस ईयर में आप उस कॉर्पस में डिपॉजिटेड बैक करोगे उस ईयर के अप्लाइड में आएगा। और ये अमेंडमेंट प्रीवियस ईयर 21-22 से लगेगा। तो एक बात बताओ, ये जो 2021 में आपने 10 लाख रुपीस जो है वो 10 लाख 2021 में अप्लाइड किया था कॉर्पस में से, उस ईयर के लिए ये अमेंडमेंट एप्लीकेबल नहीं है। तो उस ईयर में तो क्या हुआ होगा कि जिस ईयर में आपने एक्चुअल में अप्लाइड किया होगा उस ईयर में उसका डिडक्शन मिल गया होगा। लेकिन गाइस ये जो 5 लाख है ये आपके प्रीवियस ईयर 2021 में अप्लाइड किया था, तो इस पे ये अमेंडमेंट लगेगा। अब ये एप्लीकेशन उस ईयर में लिया जाएगा जिस ईयर में आप डिपॉजिटेड बैक इनटू कॉर्पस करेंगे, और डिपॉजिटेड बैक आपने करंट ईयर में किया है तो मैं बताऊँ इस साल में आपका 5 लाख रुपीस एप्लीकेशन आ जाएगा। इस साल में आपका जो 5 लाख रुपीस है वो 5 लाख रुपीस आपका एप्लीकेशन आ जाएगा। Here 5 lakh will be your application in the current year. You got my point और not? Yes. चलिए आगे क्या दे रखा है, an amount paid to another trust registered under section 12 AB by way of the donation of the 10 lakh, out of that amount 2 lakh are given as a corpus donation. अब एक बात बताओ, एक ट्रस्ट ने दूसरे ट्रस्ट को डोनेशन दिया तो क्या वो अप्लाइड में आता है क्या? अगर एज अ कॉर्पस डोनेशन दिया है तो, तो अप्लाइड में नहीं आएगा। तो मैं बताऊँ यहाँ 2 लाख तो अप्लाइड में नहीं आएगा, लेकिन 8 लाख अप्लाइड में आ सकता है। 8 लाख रुपए अप्लाइड में आएगा, लेकिन guys there is a one amendment from this year कि आप जितना भी डोनेशन दोगे ना उसका 85% ही आप अप्लाइड ले सकते हैं। मतलब जितना भी आप डोनेशन देंगे उसका 85% अप्लाइड ले सकते हैं। इसका मतलब आप सिर्फ 6,80,000 है वो इस साल अप्लाइड में ले सकते हैं। तो 6,80,000 will be applied in the current year. तो देखो ये अमेंडमेंट है, एग्जाम में आएगा कि जब भी आप किसी दूसरे ट्रस्ट को डोनेट करते हैं तो एज अ कॉर्पस डोनेशन दिया तो, तो अप्लाइड में नहीं आएगा, एज अ अदर डोनेशन दिया तो वो अप्लाइड में आएगा, लेकिन अप्लाइड में कितना आएगा, सिर्फ 85%। तो 8 लाख का 85% कम्स टू 6,80,000, इतना आप करंट ईयर में एप्लीकेशन ले सकते हैं। उसके बाद Six lakh being the amount set apart in the 22-23 by the trust for the charitable purpose under section 11(2. Utilized in the previous year 23-24 for making donation to another charitable trust whose object is also education. अब एक बात समझना, जो भी पैसा, जो भी पैसा है वो आप अगर 11(2 में पार्क करते हैं, एक्यूमुलेट करते हैं, तो उसमें चार कंडीशन होती है 11(2 में, आपको याद है? चार कंडीशन क्या है? पहली कंडीशन स्पेसिफिक पर्पस बताना पड़ता है एओ को, स्पेसिफिक पीरियड बताना पड़ता है जो मैक्सिमम 5 साल हो सकता है, उसको 11(5 के सेफ मोड में इन्वेस्ट करना पड़ता है एंड वो पैसा किसी और ट्रस्ट को आप डोनेट नहीं कर सकते। अगर वो ऑल कंडीशन सेटिस्फाइड होती है तो ठीक है, बट अगर मान लो वायलेशन हो गया तो 11(3 में टैक्सेबल होता है। वायलेशन या तो आपने गलत पर्पस के लिए यूज किया, उस ईयर में वायलेशन हुआ तो टैक्सेबल होगा, या फिर जैसे 5 इयर्स के लिए एक्यूमुलेटेड किया था, 5 इयर्स में यूज नहीं हुआ तो पांचवें साल वो टैक्सेबल होगा, फिफ्थ ईयर में टैक्सेबल होगा। या फिर अगर मान लो आपने अगर किसी और ट्रस्ट को डोनेट कर दिया तो जिस ईयर में डोनेट कर रहे हो उस ईयर में वो टैक्सेबल हो जाएगा, या 11(5 का वायलेशन हुआ तो जिस ईयर में वायलेशन हुआ उस ईयर में वो टैक्सेबल होगा। तो गाइज यहाँ पे मैं आपको बोलूं कि 6 लाख रुपीज इस ईयर में टैक्सेबल हो जाएगा अंडर सेक्शन 115 बीबीआई। तो 115 बीबीआई में गाइज यहाँ 6 लाख रुपीज है वो टैक्सेबल हो जाएगा एट the rate 30%। समझा कि नहीं समझा? समझा। चलिए अब आपके कुछ एमसीक्यूज है वो अपन देखते हैं। दूसरा एमसीक्यू क्या है? What amount of corpus donation received by trust would not be part of the total income? Means ऐसा कौन सा कॉर्पस डोनेशन है जो एग्जेम्प्ट हो जाएगा? तो मैं आपको बोलूं इसमें से कॉर्पस डोनेशन कौन सा एग्जेम्प्ट होगा, तो कॉर्पस डोनेशन आपको जो मिला वो 55 लाख है, बट 55 में से 30 लाख तो गलत यूज कर लिया, बाकी बचा 25। 25 में से गाइस 25 में से 10 लाख पोस्ट ऑफिस में डाला, सही है, कोई दिक्कत नहीं। या आपने 5 लाख केनरा बैंक की एफडी में डाला, कोई दिक्कत नहीं। एनबीएफसी में डाला, ये गलत किया आपने। तो कुल मिला के मैं एक बात बताऊं, 15 लाख कॉर्पस डोनेशन एग्जेम्प्ट होगा। तो जो आपको कॉर्पस डोनेशन मिला है उसमें से 15 लाख रुपया है, that 15 lakh is going to be exempt, या 15 लाख आपका एग्जेम्प्ट होगा। दूसरा question, what would be the specified income taxable under section 115 BBI at the rate 30%? 30% से कौन-कौन सी इनकम टैक्सेबल होगी? तो देखो, एक तो आपका ये 30 लाख जो है ये टैक्सेबल होगा, तो कैलकुलेटर में ले लीजिए 30 टैक्सेबल होगा। उसके बाद में आपका जो ये एनबीएफसी में पैसा डाला 10 लाख, ये भी टैक्सेबल होगा, तो ये 10 लाख। और उसके बाद में आपका 6 लाख रुपीस ये 115 बीबीआई में टैक्सेबल होगा, तो प्लस 6 कर लीजिए तो आपका 46 लाख आता है। That 46 lakh is going to be taxable under section 115 BBI, 46 lakh. Next part, ninth का बी है ना आंसर, एक बार मैं चेक कर लेता हूँ। नाइन्थ का बी, 7 8 का सी सी था और आपका 7 8 वाज सी सी, नाइन्थ का B. Next part, what amount would be considered as application by the trust Of the trust excluding unconditional accumulation of 15% assuming that it fulfill the relevant condition stipulated under section 12. इस साल एप्लीकेशन कितना होगा? 15% को गोली मार दो, 15% मत देखो, आप बताओ एप्लीकेशन कितना होगा। तो मैं बताऊं इस साल एप्लीकेशन एक तो ये 25 लाख होगा जो वॉलंटरीली कंट्रीब्यूशन से आपने कंप्यूटर खरीदा, ये एप्लीकेशन 25 लाख, ये एप्लीकेशन होगा। उसके बाद में आपका एप्लीकेशन में एक ये 5 लाख एप्लीकेशन होगा जो कॉर्पस में से पहले यूज किया था, इस ईयर में आपने डिपॉजिटेड बैक किया तो 5 लाख ये आपका कितना हो गया, 30 हो गया। एंड गाइस एक तुम्हारा 6.8 एप्लीकेशन होगा जब दूसरे ट्रस्ट को डोनेट दिया, डोनेशन दिया 8 लाख का और उसका 85% तो 6.8, तो इट्स कम्स टू द आपका 36.8 है, वो आपका इस साल का एप्लीकेशन हो जाएगा। 36.8 will be the application of the current year. Next part, Seva Niketan claim that anonymous donation received during the 23-24 are not liable to be taxed under section 115 BBC. Is the claim of trust is valid? एक बात बताओ, जो भी आपका एनोनिमस डोनेशन है वो 30% से टैक्सेबल होता है, बट उसमें से कुछ लेस होता है। लेस कितना होता है अगर आपको याद रहेगा तो उसमें क्या होता है, जितना एनोनिमस डोनेशन आपको रिसीव्ड होता है उसमें से आपको लेस करना पड़ता है। एनोनिमस डोनेशन कितना रिसीव हुआ, 20 लाख आई थिंक रिसीव हुआ था एनोनिमस डोनेशन या 20 लाख, तो 20 लाख में से आपको लेस करना पड़ेगा एक तो 5% ऑफ टोटल डोनेशन एंड दूसरा 1 लाख which ever is higher. तो एक बात बताओ टोटल डोनेशन कितना है, 1 करोड़ 5 लाख था, टोटल डोनेशन वाज 1 करोड़ 5 लाख, या 1 करोड़ 5 लाख का 5% करिए तो 1 करोड़ 5 लाख का 1 करोड़ 5 lakh multiply by 5% it's comes to the 525। तो इसमें से 525 को लेस कर दो, तो 525 को आप 20 लाख में से लेस कर देते तो कितना बचा 1475। सो 1475 लाख पे 30% की रेट से टैक्स लगेगा। तो इस पे अगर आप 30% टैक्स कैलकुलेट करते हैं तो इट्स कम्स टू 442,500। तो 442,500 D will be the correct answer. इसमें सेस नहीं जोड़ा है क्योंकि सेस जोड़ के अगर आप करोगे तो आंसर मैच ही नहीं होगा, तो सेस नहीं जोड़ा है तो विदाउट सेस, सेस इन्होंने कंसिडर किया है, तो ये आपका टैक्सेबल हो जाएगा। चलिए उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, 12 बड़ा सिंपल है। ABC Bank provide the following information relating to cash withdraw by its two customer. दो कस्टमर ने कैश विड्रॉ किया है, एक अर्जुन करके बंदा है जिसका सेविंग बैंक अकाउंट है उसने किया, एक कोऑपरेटिव सोसाइटी ने किया है। Cooperative society regularly filed its return of income, however Mister Arjun has not filed the return of income for the last 3 years. अब एक बात बताओ, आपको पता है आप अगर बैंक से कैश विड्रॉ करते हो तो आपको सेक्शन 194 एन में टीडीएस काटा जाता है, और 194 एन में टीडीएस कैसे कटता है, 1 करोड़ से ऊपर के कैश विड्रॉ पे 2%, ठीक है। लेकिन कोऑपरेटिव सोसाइटी ने विड्रॉ किया तो यहाँ पे लिमिट 3 करोड़ हो जाएगी, 3 करोड़ के ऊपर वाले पे आपका 2%, 3 करोड़ के ऊपर वाले पे 2%।
अब एक बात बताओ, वहां पे एक कॉन्सेप्ट ये आता है कि अगर कोई पर्सन अकाउंट होल्डर ऐसा है जो नॉन फाइलर है, मींस लास्ट के तीन साल के उसने रिटर्न फाइल नहीं किए और लास्ट के तीनों सालों का रिटर्न फाइलिंग का ड्यू डेट जा चुका है, तो उसमें कैसा होगा, नॉर्मल केस में ट्वेंटी लाख तक का कैश विड्रॉल पे टीसीएस नहीं आएगा, टीडीएस नहीं आएगा। ट्वेंटी लाख से लेकर और वन करोड़ तक का कैश विड्रॉ पे टू परसेंट और वन करोड़ के ऊपर फाइव परसेंट। और कोऑपरेटिव सोसाइटी में क्या होगा, ट्वेंटी लाख तक टीसीएस नहीं आएगा, टीडीएस नहीं आएगा, ट्वेंटी लाख से थ्री करोड़ तक टू परसेंट, थ्री करोड़ के ऊपर है वो फाइव परसेंट है, वैसा लिमिट हो जाएगा। अब एक बात समझना, यहां पे अर्जुन है, उसने क्या किया, उसने अपना रिटर्न फाइल नहीं किया, तो अर्जुन ने रिटर्न फाइल नहीं किया तो चलिए पहला वाला ट्वेंटी लाख है उस पर टीसीएस नहीं आएगा, दूसरा ट्वेंटी फाइव लाख है उस पर टू परसेंट की रेट से टीसीएस आएगा, तो टू परसेंट की रेट से ट्वेंटी फाइव लाख पे अगर आप टू परसेंट देखेंगे तो it come to the fifty thousand आया, फिफ्टी के आ गया। उसके बाद इस थर्टी फाइव पे तो twenty plus twenty five plus thirty five, तो आपका थर्टी फाइव पे टू परसेंट कितना सेवेंटी थाउजेंड आएगा। हाँ भाई, उसके बाद आपका कितना हो गया टोटल, देखिए यहाँ पे फोर्टी फाइव, फिफ्टी, एटी हो गया। इसमें से पच्चीस में से ट्वेंटी जो रहेगा ना, उस ट्वेंटी पे तो आपका टू परसेंट एंड गाइस पांच रहेगा उस पे पांच परसेंट, फाइव परसेंट। तो एक बात बताइए, ट्वेंटी लाख पे आपका two percent comes to forty thousand, forty thousand and guys five lakh पे फाइव परसेंट कम्स टू twenty five thousand. तो यहां पे टोटल टीडीएस कितना आएगा इस भाई का, पचास हजार प्लस सत्तर हजार प्लस चालीस हजार प्लस पच्चीस हजार, it's comes to one lakh eighty five thousand. तो one lakh eighty five thousand है, इसका टीडीएस आएगा one lakh eighty five thousand. अब एक बात समझना, आगे कोऑपरेटिव सोसाइटी के केस में क्या होगा, थ्री करोड़ का लिमिट लगेगा, तो सिक्सटी एट पे नहीं आएगा, एटी फाइव पे भी नहीं आएगा, एटी एट पे भी नहीं आएगा। तो देखिए यहां पे आपका sixty eight plus eighty five plus eighty eight total हो गया two forty one minus fifty seven, sorry two forty one plus fifty seven करो ना, sixty eight plus eighty five plus eighty eight, two forty one plus fifty seven, तो ये होता है टू नाइन्टी एट। तो इस पे टी सी, टी डी एस आएगा ही नहीं, तीन करोड़ से ज़्यादा नहीं है तो टीडीएस नहीं आएगा। तो I think यहाँ पे आपका राइट आंसर है वो डी होगा, D is a correct answer, that is आपका एमसीक्यू नंबर ट्वेल्व। तो एमसीक्यू नंबर ट्वेल्व का आपका जो डी है that is the right answer.
12 का D is the correct answer. चलिए question number 13 and that is the last MCQ. अब क्वेश्चन नंबर 13 ये बोलता है Blossom Tea Garden, a tea estate in the Dibrugarh Assam, received 23 lakh as a compensation from the insurance company for the severe damage of the green leaves. Green leaves मतलब जो ग्रीन पत्तियां होती है चाय की, वो डिस्ट्रॉय हो गई और इनको 23 लाख का कंपनसेशन मिला due to the hailstorm in July 2023. Blossom Tea Estate in the view that the entire receipt under the insurance policy damage caused by that, uh, act of God of tea leaf will be the agriculture income. क्या ये एग्रीकल्चर इनकम होगी या बिजनेस इनकम होगी? एक बात बताओ, टी के केस में आपको पता है अगर आप टी को ग्रो करते हैं और मैन्युफैक्चर करके बेचते हैं तो 40-60 होगा, 40% is, uh, business income, 60% is agriculture income. Coffee के केस में ग्रोन एंड क्योर है तो 25-75, ग्रोन क्योर रोस्टेड ग्राउंडेड है तो 40-60 और रबर के केस में 35-65। अब एक बात समझना, अगर आपको याद रहेगा तो ये तब होता है जब आप कोई भी मैन्युफैक्चरिंग करके बेचते हो, मीन्स टी की पत्तियों को ग्रो करते हो, फिर उसके प्रोसेस करके और फिर बेचते हो, तो आपका जो है वो आपका बिजनेस और एग्रीकल्चर होगा। इस केस में क्या हुआ है कि ग्रीन लीव्स जो, जो पत्तियां थी ना, वो पत्तियां ही डिस्ट्रॉय हो गई, मतलब ग्रीन जो फसल थी वो फसल ही डिस्ट्रॉय हो गई, मतलब वो जो आपका टी था वो टी डिस्ट्रॉय हो गया, मैन्युफैक्चरिंग किया ही नहीं, तो यहाँ पे पूरा आपका एग्रीकल्चर होगा। So in this particular case your total income will be the agriculture. तो यहाँ पे I think D will be the right answer कि यहाँ पे आपका जो पूरा है वो आपका नो पार्ट, यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग है ही नहीं, यहाँ तो ग्रो किया था और पत्तियां डिस्ट्रॉय हो गई, तो पूरा आपका एग्रीकल्चर इनकम है वो हो जाएगा। So this is your 13 question जो एमसीक्यू वाले हैं, बहुत प्यारे क्वेश्चन है आपका। 14 से ये डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन चालू हो जाता है। डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन में कोई नया नहीं है। क्वेश्चन नंबर 14 है, पीजीबीपी का क्वेश्चन है। सिमिलर क्वेश्चन हमने जो अगर आप सुपर 30 का वो क्वेश्चन कर लोगे, वो क्या बोलते हैं अपना, जो आपके कंपाइलर में भी लास्ट क्वेश्चन दे रखा है, मास्टर क्वेश्चन ऑफ पीजीबीपी, वो करोगे ये क्वेश्चन ऐसे ही हो जाएगा। सब वही वाले पॉइंट है जो यहाँ पे दे रखा है। लेकिन क्वेश्चन नंबर 15 है ना, ये बहुत बढ़िया है, आप ढंग से करना। क्वेश्चन नंबर 15 को ढंग से करना। कॉम्पैक्ट में हमने एक सेक्शन 50 डबल ए इसी साल से दे रखा है, ठीक है। जो डेट म्यूचुअल फंड होता है और जो एमएलडी होता है उसके केस में हमेशा शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन होगा। तो आपने फर्स्ट अप्रैल 2023 के बाद में अगर कोई ऐसा म्यूचुअल फंड खरीदा है जिसने इक्विटी शेयर में 35% या उससे कम का इन्वेस्ट किया है तो उसको मैं डेट बोलूंगा, तो उस पर्टिकुलर केस में हमेशा शॉर्ट टर्म होगा। तो ये आप देखोगे बहुत बढ़िया क्वेश्चन इस बार डाला है, क्वेश्चन नंबर 15, ठीक है, आप घर पे करोगे। उसके बाद तुम्हारा 16 17 तो असेसमेंट प्रोसीजर से रिलेटेड है। उसके बाद में ये जो क्वेश्चन है ब्लैक मनी से रिलेटेड है 18, अगर आप ब्लैक मनी आपने किया है तो 18 क्वेश्चन आपसे इजीली हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 19 जो है ये डी टी डबल ए से रिलेटेड क्वेश्चन है। Yes, it is related to the D T double A. D T double A से रिलेटेड क्वेश्चन है, बट बहुत अच्छा क्वेश्चन है जिसमें वो फॉरेन इनकम को कन्वर्ट करते हैं इंडियन करेंसी में, और उसके लिए मैंने आपको लास्ट एक टॉपिक दे रखा है। आप देखोगे ना कि लास्ट एक टॉपिक दे रखा है इंटरनेशनल टैक्सेशन में, जिसमें मैंने बताया हुआ है कि फॉरेन की कौन सी इनकम को कौन सी रेट लेके, कौन सी टीटीबीआर लेके आपको इंडियन करेंसी में कन्वर्ट करना पड़ता है, कौन सी डेट का आपको एक्सचेंज रेट लेना है, वो सब दे रखा है। तो वो आपका देखोगे और करोगे तो हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 20 है, that is related to the transfer pricing और अप्पा वाला कॉन्सेप्ट, एडवांस प्राइसिंग अग्रीमेंट। एक चीज देना ध्यान रखना, जिस ईयर में अप्पा के लिए आप एप्लीकेशन करते हो ना, अप्पा उसके अगले साल से लगता है। तो फाइव ईयर कहां से काउंट होते हैं? जिस ईयर में आपने एप्लीकेशन किया उसके अगले साल से। तो जैसे मान लो आज की डेट में मैं एप्लीकेशन कर दूं ट्वेंटियथ मार्च 2024 को, इस दिन मैंने अप्पा के लिए एप्लीकेशन किया, प्रीवियस ईयर 23-24 में इस दिन मैंने एप्लीकेशन किया। अप्पा एप्लीकेबल कौन से ईयर से होगा पता है? प्रीवियस ईयर 24-25 से। मतलब जिस ईयर में आपने एप्लीकेशन किया था उसके अगले साल के फर्स्ट अप्रैल से अप्पा एप्लीकेबल होगा, आप ये समझिए, ठीक है। तो उसमें जब आप फाइव ईयर काउंट करते हैं ना, तो वो अगले साल से फाइव ईयर काउंट होगा एप्लीकेशन। देखो साइन कब हुआ उससे कोई मतलब नहीं, आपने अप्लाई कब किया, एप्लीकेशन किया, उसके अगले साल से अप्पा एप्लीकेबल हो जाएगा। तो ये टोटल आपके ट्वेंटी क्वेश्चंस है। ट्वेंटी क्वेश्चंस में देखो मैंने थर्टीन तो एमसीक्यूज ही है वो मैंने करा लिए, फोर्टीन वाला जो है वो पीजीबीपी का है, बाकी क्वेश्चन में कोई इतना खास दम है नहीं, बट नो डाउट आपको करने रहेंगे। So this is your completion of your RTP lecture. So guys अभी आपके पास एग्जाम के लिए बहुत कम टाइम बचा है, just hundred percent focus to your like study only. Study तो करना ही है, बट मैं आपको जितने भी लेक्चर डालता हूँ, मैं कभी आपको वीडियो लाइक करने, सब्सक्राइब करने के लिए नहीं बोलता। तो इसका मतलब क्या तुम लाइक करोगे ही नहीं क्या? लाइक तो करोगे ही। तो चलिए लाइक कर लो अगर आपको अच्छा लगा, एफर्ट लगा है करके, ठीक है, आपको लगा कि आपके आरटीपी के काफ़ी एफर्ट मैंने यहाँ पे कम कर लिए, तो आप इस लेक्चर को लाइक कर लीजिए। मैं कभी बोलता नहीं, आज पहली बार ऐसे ही मुझे लगा बोल देता हूँ मैं आपको, ठीक है। चलिए तो गाइज थैंक्स अ लॉट, आज के लिए इतना बहुत है। ये आरटीपी का सेशन था जिसमें आपके एमसीक्यूज मैंने कवर किए और एमसीक्यूज बहुत ही अच्छे हैं और अमेंडमेंट से रिलेटेड है, ठीक है। Thanks a lot people, that's enough for today from my side.